अध्यक्ष जी उन आयामों को छूती हुई मुझे पहुची है मैं विश्वास मत का विरोध करने के लिए खड़ी हुई हूँ हर वक्ता ने चर्चा के शुरुवात जनादेश की व्याख्या करते हुए की दो परस पर विरोधी व्याख्या है इस सदन में जनादेश की रखी गई हूँ सत्ता पक्ष का कहना है कि ये जनादेश गटबंदन की सरकार के लिए था कोईलीशन के लिए था मेरी और से प्रतपरश्ण पूछा गया है कि क्या ये जनादेश कॉंग्रेस के साथ कोईलीशन के लिए था ये प्रश्ण अभी तक अनुपतरी है मैं उम्मित करूंगी कि कल पधानमंत्री जवाब देते हुए अपनी बात इससे शुरू करें कि क्या ये जनादेश कॉंग्रेस के साथ कोईलीशन के लिए था अध्यक्ष जी जनादेश की जो भी आख्या चाहें आप स्मिकार करें लेकिन एक द्रिश्य जो इस सदन में उपस्यत हो रहा है उसकी अन्देखी आप नहीं कर सकते आज से पहले इस सदन में एक दल की सरकार होती थी और बिखरा हुआ विपक्ष होता था लेकिन आज बिखरी हुई सरकार है और एक जुत विपक्ष है क्या ये जो इस अपने आख में जनादेश की अवहेलना की खुली कहानी नहीं कह रहा लेकिन अध्यक्ष जी ये इतिहास में पहली बार नहीं हुआ जबकि राज का सही अधिकारी अपने राज्या अधिकार से वन्चित कर दिया गया त्रेता में यही घटना राम के साथ घटी थी राज किलग करते करते बनवास दे दिया गया त्रेता में यही घटना धर्मराज युदिश्टिर के साथ घटी थी जब धूर्ट शक्णी के दुष्ट चालों ने राज्य के अधिकारी को राज्य से बाहर कर दिया था अध्यक्ष्टि यदि एक मन्थरा और एक शक्णी राम और युधिश्टिर जैसे महापुरुशों को सत्ता से बाहर कर सकते हैं तो हमारे खिलाब तो कितने मन्थरा हैं और कितने शक्णी करते हैं हम राज में बने कैसे रह सकते हैं अद्यक्ष्टी, शार्थ गामराज और सुराज जी की नियत ही नही है प्लीस गुमान दो में लेकि उस्पी सो इंटरस्टी अद्यक्ष्टी अद्यक्ष्टी, रामराज और सुराज की शायद नियती ही ये है कि वो एक बड़े जटके के बाद मिलता है और इसलिए मैं पूरे विश्वाज से कहना चाहती हूँ पूरे विश्वाज से कहना चाहती हूँ कि जिस दिन 28 तारीक की दोपहर को मेरे हदर्ण ये नेता अचल विहारी वाजपई ने इस सदन में रानवन त्रिपत से अपने त्याद पत्र की घोशना की थी हिंदुस्तान में उस दिन गामराज जी की भूनी का तयार हो दे हिंदुस्तान में उस दिन सुराज की नियू पड़ गए तूर दर्शन के सामने जीवन्त प्रसारण देखने वाला हिंदुस्तान का वो मतदाता उनके अध्याद पत्र की घोशना के साथ करह उठे था ये अन्याय हुआ है अन्याय हुआ है लेकिन अध्यक्ष जी अन्याय कभी ये स्वीकार नहीं करता कि वो अन्याय कर रहा है अन्याय तो अपने स्वार्थ को सिध्धान्त का बाना पहिना कर इस तरह प्रस्तूत करता है जैसे सबसे बड़ा न्याय कर रहा है और यही सदर में घटा, धर्म निर्पेक्षिता का बाना पहिन कर, हम पर सामप्रदाइकता का आरोप लगा कर, ये तमाम लोग एक साथ हो गए, एक जित हो गए, कहा था मेरे नेताने उस समय, धर्म निर्पेक्षिता बनाम सामप्रदाइकता पर राष्ट्रिय बहिस होनी चा हम चाहते हैं कि इस देश के संविधान निर्माताओं ने धर्म-निर्पेक्षटा की क्या कलपना की थी और इस देश के शासकों ने उसे किस वरूप में ढाल दिया इस पर राश्ट यबहिस होनी चाहिए अब दक्ष जी हम सामप्रदाइक हैं हां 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 हम सांत्वाइग हैं کیونकि हम दंदें मातन गाले की वकालत करते हैं हम सांत्वाइग हैं کیونकि हम राश्ट्रीय धघ्छ के सम्माल के लिए लड़ते हैं हम सामपदाइक हैं क्योंकि हम धारा 370 को समाथ करने की माइन करते हैं हम सामपदाइक हैं हम सामपदाइक हैं क्योंकि अब हिंदुस्तान में गुर्ट चलके वंच और वर्धुंक्या की बता रखता है हाँ अध्यक्षी हम सामपदाइक हैं क्योंकि जुटी सामन में समान नादुरिक संगिता बनाने की बात सकते हैं हम साम पढ़ा इक है ऑच्जी क्योंकि हम काश्पीरी शामार्खियों के धर्द को जबान देने की है अग्दक्षी ये सतुना है, ये धर्मने पेच है, दिल्ले की सर्दों पर तीम हमाद सिख्धों का कट्यान करने वाले, वो तो को है, अग्दक्षी, आप तो साक्षी है, मुस्ट, अनिया, भगति लिए, भगति लिए, क्या मैं हिंदू नहीं हूँ, मुझको मन्दित जाने से रोखा गया, और कहता कि अपरता की इसन करेंगी, वो की स्थनिव का प्रस्थ कत करेंगी, वो बगतिना पंसे करेंगी, मैं मुझका को अफ्षी का क्मतित लिए, और प्रस्थ, अधियक्षी मैं घ्रमती देवी जी की जानकारी के लिए बतादू खरतिये जनकापाटी ने तो राम मंदिर का शिला नियास एक हरीजेंसे करवाया था जो आगा जो कोणुद दिल्ली की सचतों पर तीन हजार सिठों का क्याम करने वाले ये कौंग्रिसमें सेकुलर हैं मुस्लिम और यादर का चोड़ वाइचा कर लाई की वाइचित करने वाले ये जलतादन वाले सेक्विया मैं नहीं जानता कि सदन में कितने अध़क्ष काम कर रही है मैं किवल आप से निवेदन कर रहा था कि कोई सदस अगर बोल रहा हो तो दूसरे सदस्यों को कम से कम हमारे जैसे लोगों को यह अनुवत देनी चाहिए कि उनकी बात हम सुन सके मैं नहीं जानता किस रोश में लोग बोल रहे हैं आप से बहुत से रोश वालों को मैंने देखा है तो रोश उनको में देखा है इसलिए मुझे को सबात्त जी को ले कह रहा था जब सुष्मा जी बोल नहीं है उनकी बात को सुनना चाहिए और जिनको उत्तर देना हो उनको उत्तर देना चाहिए अध्यक्ष जी मैं उनके सेकुलर प्रिडेंशन का जिक्र कर रही थी अध्यक्ष जी अपने वोच बैंक को खुश करने के लिए निर्दोश रामभत्तों पर गोलियों से भूनने वाले यह सपा वाले सेकुलर चकमा शर्णारतियों को भगाने वाले और घुसपैटियों को बसाने के वकालत करने वाले यह 25 सेकुलर सच्चाई तो यह है अध्यक्ष जी कि हम अपने हिंदू होने पर शाम भैसूस नहीं करते इसलिए हम तमिनल हैं इसलिए हम सामतदाई करते और इस देश में जब तक आप अपने हिंदू होने पर शर्मिन्द की महसूस नहीं करते आपको इन तथाकतित बुद्धी जीवियों से सेकुलर होने का सेटिफिकेट नहीं मिल सकता सेकुलर्जम की हमारी परिभाशा यह है कि हिंदू अच्छा हिंदू हो एक मुसल्मान अच्छा मुसल्मान एक सिख अच्छा सिख हो एक इसाई अच्छा इसाई और सब अपने अपने पंथों का अनुसरन करते हुए एक दूसरे के धर्मों का आदर करें यह हमारी परिभाशा है लेकिन इनका सेकुलर्जम हिंदू को गाली देने से शुरू होता है और अगर आप उस गाली देने के कारकमने शिर्कत नहीं करते तो आप सेकुलर हो ही नह सरकार हमें सेक्नरिजम की ये परिभाशा मानने नहीं अध्यक्षी आज से पहले तो केवल हिंदुत पर प्रश्चन लगाया जाता था हिंदुत पुषब्द के हमसे माइने पूछे जाते थे लेकिन पिछले विश्वास मत पर चर्चा सुनते सुनते मेरी आखें डबबा आज से पहले तो पहते थे इंडियन नेस इंडियन निशनलिटी की बात कर सकते हो लेकिन इसी सदन में चर्चा के दौरान का गया मैं तो बहुत कद्र करती हूं मुरा सली मारेंजी के लेकिन उन्हों ने कहा भी डिफरेंट आप कौन सी संस्कृति की बात कर रहा है भारत भ अध्यक्जी मैं अपने मित्र मुरासुली मारेंजी से बहुत अदब से यह कहना चाहूंगी भारतियता के माने कहीं पूछने जाने की जरूरत नहीं है अरे भारतियता कार्थ यही है कि भारतियता के माने यह है कि जम्मू के राजमा चावल और पंजाब की मक्गी की रोटी से लेकर दक्षन के इडली डोसे तक सारे आहर भारत वर्ष के आहर भारतियता कार्थ यही है कि अमर्णाथ से लेकर रामिश्वरन पक्त सारे तीर्थ भारत वर्ष के तीर्थ हैं आप पूछते हैं कि एक संस्कृति के क्या मायने है को तोस आपनाग किया एंड़ को Wid hat के पेर पकाड़ता हुआज不多 कि पष्टा बंगाल में जन्में हुए एंसी चेकरजी अपने बेचे का शूम्नाथ Are यही है एक संस्कृति, यही है एक संस्कृति, मुझे संस्कृति का अधारण कहीं शब्द कोशों में देखने की जरूएत पही है, वो इस सदन में परिदक्षित है, लेकिन अध्यक जी सवाल यह है, कि यह किसी सांपृ deliberate के नाम पर इकच्छे नए हुए है, यही ही एक एक ओड़ा हुआ बाना है, यही कच्छे हुए है। ये साफ अंपरिदा asteroids हैं चाहरा काम आरकांड़ हावारा कान की इसbiesًदार में, भाला कान की सांपड़ी खादनी लन समया चाहरा है, आपरिय। अध्यक जी ऐसे ही नहीं हुआ कि common minimum program में एक शब corruption के pending cases के बारे में नहीं है यह ऐसे ही हो गया आखिर चार लोग बैठे सारी चीज़ों पर चर्चा हुई लेकिन पूरे program में से बोफोर्स गायब है सेंट किट्स गायब है जे में गायब है शूगर सकेंदर गायब है प्यास्यों डिस इन्वेस्ट्मेंट स्कैम गायब है जिनका धिंडोरा पीट के चुनाओं में गए थे अज उसके उपर एक शब्द भी नहीं पकड़ेगा है लेकिन दोनों के रिष्टेदार दोनों के रिष्टेदार अभी नहीं पकड़े गए पांच दिन का समय दिया गया आखिर क्यों इसलिए मैं कहते हूं यह सांजेदारी सांपदाइटा के नाम करने हुई है यह सांजेदारी एक दूसरे को माफ करने के सिध्धान के नाम करती है अध्यक जी यह कहते हैं गांबिलास परस्वान कहते हैं यह सरकार चलेगी आज यहां कहा जाता है यह सरकार चलेगी नहीं दोड़ेगी पांच साल तक रहेगी मैं पूछना चाहते हूं मैं पूछना चाहते हूं मेरे नेता ने तो नहीं कहा बयान तो पहला बीजू पटनाय काया पहला बयान देड़ां विल नोट लास्ट किस घतकिया हूं भाजपा के बुदिदेृ नहीं के बुदिधर अचारी का बयान आया हूं यह वो एकर बुदिदे वाज़ाय का बयाना यह घुपर फिल नोट लास्ट जिए गंड़ा जुल्सना ने चाहते हैं बुद्धर ने आशपी उसक मैंने कर दिया, बिनाय लिनों ने किया, इसका जिक्विनों ने कर दिया, दोलो चीज रिकार पर आ जाएंगे, आगे बोड़ी, आपने और जेवी पतनायक में, क्या सांज है, ममता बेनर जी और सुमनाच चेटर जी, मैं पूछना चाहती है, उत्तरा खंदी महिलाओं के सम्मान का सौधा करके, नार अर्गत्तिवारी मुलाइम सिंग की बदल में क्यों बेचे हैं, कभी नार के हितों की अंदेखी करके, करुना मिती ने देवे गावरा को निता जो स्वीकार किया, अपने घावों की पीरा भूलकर, मंता जी अपने घावों की पीरा घूलकर आप सोमना जी के साथ मतदान पेशे कर रही है आपको बोलना इसके लिए ड्वांस नोटिस देने की कोई जरूरत नहीं है उनको बोल लेने की जिए ठीक है आपका नाम आपकी पार्टी से आएगा तो बोल लिजेगा मैं नाम क्यो ले रही हूं मैं बताना चाहती हूं अध्याजी मैं नाम क्यो ले रही हूं चोटों से आए बुखर के कारण काप रही थी बराबर में बैठी दो सांसद महिलाओं ने उन्हें लाल कंबल उड़ाया वहाँ बैठी हुई मैं उस समय कम्मिनिस्टों के हिंसक प्रविट्टी को कोस रही थी मुझे मालूम है ममताजी के विरोध के स्वर बहुत मुखर होते हैं लेकिन हम उनके विरोध के अधिकार को माननेता देते हैं हम उनके विरोध के अधिकार को स्विक्रती देते हैं हम उनके आवाज को गैग करने के लिए उन पर हमला नहीं करते इसलिए पूछना चाहती हूं मम्ता जी से आज कि इस सदन में सी पियम के साथ बाइट कर मत्रान करेगी और पश्चिम बंगाल में जाकर उनके विरोध की राजनीत करेंगी ये कैसी सांज है मम्ता जी ये कैसा धटबंगा अध्यक जी मैं जिक्र कर रही थी कि केवल भेटियों में अंकर विरोध नहीं है जो कारकमों में अंकर विरोध जलगता है वे तो माशाल्ला जब इनका प्रोग्राम आया मिनमम प्रोग्राम मैंने उसको आदिसे अंच तक पढ़ा एक बार मुझे लगा कि कुछ गलत पढ़ा गया ये हो नहीं सकता मैंने उसको दुबारा करा और पढ़ने के कुरंट बाद में रम्मू से निकला वहाँ भारत के कम्मुनिस्ट साथियो तुमने लेनिन से ये सिंतक का सफर एकी सफ़ा में पूरा कर लिया अथे जी चलिशन के कंस्ट्रेंस को मैं समझ सकती है को लीशन के कंस्ट्रेंस होते हैं मजबूरियां होती है कुछ चीजों को बरतरफ रखना पड़ता है कुछ चीजों में सांजेदारी करनी पड़ती है मगर कोई शिर्शासन करके कलाबाज इठा जाएगा इसके उने पैस अद्दर जी इसमें लिखा है इंशोरेंस सेक्टर निजी करन उसका कर दिया जाएगा और फॉरन कंपनी तक के लिए खोल दिया जाएगा मैं तो हैरान हुई क्योंकि एक साल पहले की बात मुझे जस्की तस्यात थी कहां गए चत्राननमिश अद्दर जी आपके माध्यम से बताना चाहती हूं मैं राजी सभा में याचिका समिती की अध्धिक्षा थी कमेटी और पेटिशन की चेर परसन थी हमारी समिती के सामने एक याचिका गायर की गए एक पेटिशन प्रस्तुत की गए जिसमें ये निखा गया था कि एलाइसी जी आइसी इंशोरंस सेक्टर को जो प्राइविटाइज करने की एक सिफारिश मलहोत्रा कमेटी के तरफ से आई है वो लादू नतीजा ये थी वो पेटिशन और मैं आपको चौका दू ये बात कहकर वो पेटिशन किसी और ने काउंटर साइन नहीं की थी एक एम शुने है और अध्यक जी मुझे कहा गया था कि अगर ये इंप्लिमेंट कर दी गई रिपोर्ट तो इस पेटिशन ये पेटिशन इंट्रक्ट्वस हो जाएगी इसलिए कम से कम इंटरिम डिरेक्शन दम्मेंट को दी जाए कि ये इंप्लिमेंट नहीं हूँ पेटिशन कमेटी के अध्यक्षा के नाते मैंने सरकार को डिरेक्शन दी थी कि जब तक इस कमेटी की रिपोर्ट नहीं आ जाए हम बहुत जल्दी इस कमेटी की रिपोर्ट देंगे तब तक मलहुतरा कमेटी की सिफारिशे लागू नकी जाए और इस याचिका समिटी ने इस याचिका समिटी ने इस याचिका पर रिपोर्ट देने से पहले सारी पुलिटिकल पाइटिस के लोगों को बुलाया था अध्यक जी प्रेमियर घटा किस युनाइटिट फ्रेंट का जनताटिल जिनकी सिफार है जिनके आप कुछ कहना चाहतो आप मिनिस्टर है बोलिए अगर कोई अब्जेक्स में बूल बात है तो बताईए अगेंस दरूल हो तो बताईए नैं यूर मिनिस्टर ना हो वो वंत्री तवज्या दे यह तो आजादी है यह कोट कर सकते हैं क्या मिनिस्टर जी आपको रूल बताईए ना जिससे वो नई कोट कर सकते हैं उनके रोग दूगा बताईए निस्टर मैं आपके दल की बाद कर रही हूं The Honorable Prime Minister I would like to blow your attention please मैं देवे गाउडा जी सोना चेकर जी और चाकुरान और मिश्र को सुना कर दिबाला कहना चाहूंगी मेरी बारती का पोलिसी तो भारतियों के लिए खोल दो फॉर्नर्स के लिए मत खोलो लेकिन आप भी बारती का पोलिसी पढ़कर सुना रही हूं मैं मैं तो आपके शी शीयासम की बात कराई हूं जो कबाब आजे खाई है सत्ता की अप्सलूट की अप्सलूट आप छोड़ देंगे सिर्फ इसलिए कि सत्ता लोलुटा की दोड़ में या एंटी पीजे पिस्तांस के अंदर आपको कॉंग्रिस के साथ बचना है आपको जनता दिल के साथ बचना है इसलिए मैं आपसे कह रही हूं अध्यक जी यहां सदन में यह छोड़ सकते हैं लेकिन बाहर जब अपने अपने खेत्रों में जाएंगे इनका कारकरता इने छोड़ने नहीं देगा और यह अंदर दिरोद इस सरकार को गिराने का कारण बनेंगे रहां बिलाइस पासवां कहते शरत यादे वह भी कह रहे थी नहीं यह सरकार तो चलेगी नरसिंग आउज जी ने आज कह दिया चलेगी अरे भाई नरसिंग राव तो मौंसादे बैचे हैं भूमिका निभा र यह ललिटा पवार की भूमिकानिवार रहा है नहीं भाई शरत यादर से कह रहा है ललिटा पवार वटिजा आउज ने बने और फिरियंस अब उद्रिय मायक को भी आपने श्याद में लुआ है पहले कर चुके यह प्रयोग आपके गुरु राज नारायन जी तेसे मैं तेसजिए पहले कर चुके हैं, 20 दिन के अंधर bekommt मैं वापस लिया था an fort lemonize. ईंधरा चंदुशेकर जी भाइचे ही तारते, चार महीने के अंदर इनसे समर्तन वापस लिया था, आप किस अदर्धार पर विश्वास कि आपके इश्कास को आज़ाना चाहिए, इतिहास अभी कुछ नहीं सीखा. और मैं क्रोंग्रेस की बात क्या करूँ, मैं नहीं करूँ, मैं तो भाई शरद यादव सही पूछूनी, भाई अपने समाजवादियों का इतिहास भी तो है, अब ही कह रहे थे शरव यादव डॉक्तर लोहिया यहां पर थे समाजवादियों के पास तो डॉक्तर लोहिया की दो रेडिमेड उत्तियां सरकार बनाने और सरकार गिराने के लिए हर समय मौझूद है पहली ड़क्तर लोहिया ने कहा था कॉंग्रेस को हराने के लिए शेटान से भी हाथ मिलाना चाहिए और दूसरी कहे थे डाप्तर साहब सुधरो या तूटो अब तो कॉंग्रेस की जगे भाजपा को फ्रेम में रखकर शेटान से हाथ मिलाने की वखालत करना है शरद जी लगर फोड़े दिन की बात हो जब होगा सुधरो या तूटो और हो भी क्यों नहीं शरद यादव बहुत सही बात है 65 लाक वाले मंत्री मंदल में और 3 लाक वाले बंदल में तो क्यों महीं बोलेंगे? मिष्जित तवर पर चंद दिनों की बात है जब यह होगा सुधरो या तूटो इसलिए मैं एक बात कहिकर अपनी बात समात करना चाहूंगी अद्ड्यक मोदर या जो या जो जो कहा जा रहा है अध्यक जी इस पुलिटिकल और्केस्ट्रा विल डिसपर्स इवन बिफॉर बिगिन्स, यह जो एक सामुहिक मंदली, एक समुह गीत गाने के लिए आई हैं, यह अपना अपना गालापने के लिए इतने आदी हैं, कि गिम शुरू होने से पहले यह शिराजा बिखर जाओगा लेकिन हाँ, जितने दिन यह देश आपके हाथ में रहें, इश्वर इस देश की रख़ा करें, यह पात्मा करते हुए, यह विश्वास मतादी रोगें